सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोज के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, शास्त्रों में वर्णित है, मनुष्य का भाग्य उसके कर्मों पर निर्भर करता है। मनुष्य जैसा करेगा, वैसा ही भरेगा। शास्त्रों में माता लक्ष्मी को धन और सुख समृद्धि की देवी कहा गया है। मान्यता है कि देवी लक्ष्मी जिस किसी पर अपनी कृपा बरसाती है, उस व्यक्ति का जीवन बहुत ही आराम और सुख से व्यतीत होता है। वहीं कुछ ऐसे कारण भी है जिससे देवी लक्ष्मी नाराज़ भी हो जाती है और उस घर का त्याग कर देती है। व्यक्ति जैसा प्रयास करेगा, उसे वैसा ही फल मिलेगा। तो आइए जानते हैं वो कौन सी गलतियाँ हैं जिनकी वजह से कठिन मेहनत करने के बाद भी निराशा आपके हाथ लगती है और माँ लक्ष्मी आपके घर को त्याग कर चली जाती है। जिन घर में नियमित रूप से साफ़ सफ़ाई नहीं होती है, वहाँ पर देवी लक्ष्मी ज़्यादा देर तक नहीं टिकती। मान्यताओं के अनुसार देवी लक्ष्मी का वास हमेशा साफ़ सुथरे घरों में ही होता है। जिस घर में नियमित रूप से साफ़ सफ़ाई होती है, उस घर में माँ लक्ष्मी अपना स्थान अवश्य ग्रहण करती है। जिस घरों में लोग सूर्योदय होने के बाद भी सोते हैं, वहाँ पर देवी लक्ष्मी नहीं रहती। आलस्य असफलता की कुंजी होती है। मतलब कि जब तक आप मेहनत और प्रयासरत नहीं होंगे, सफलता हाथ नहीं लगने वाली। शास्त्रों के अनुसार सूर्यदेव के पश्चात निंद्रा लेना घर में नकारात्मक शक्तियों को बढ़ावा देता है। शास्त्रों के अनुसार ऐसे घरों में माँ लक्ष्मी अपना स्थान कभी ग्रहण नहीं करती। जिस घर में पति और पत्नी एक दूसरे का सम्मान नहीं करते हैं, उस घर से देवी लक्ष्मी चली जाती है। शास्त्रों में वर्णित है, जिन घरों में हमेशा कलेश बात बात पर झगड़े और परिवार के सदस्यों के बीच लड़ाई होंगे, नकारात्मक शक्तियों का उस घर में प्रभाव होगा। ऐसे परिवार में माता लक्ष्मी कभी अपना स्थान ग्रहण नहीं करती। इसलिए हमेशा परिवार में सुख शांति के साथ पति पत्नी और अन्य सदस्यों को मिलजुल कर रहना चाहिए। जो व्यक्ति बार बार झूठ बोलता है, उसके घर पर देवी लक्ष्मी ज़्यादा समय के लिए नहीं टिकती। कहा जाता है कि एक झूठ को छुपाने के लिए हज़ारों झूठ बोलने पड़ते हैं। परत दर परत झूठ में डूबा इंसान और परिवार कभी धनवान नहीं हो सकता, क्योंकि उसकी नीयत में ही खोट होती है। इसलिए जो लोग झूठ बोलकर अपना काम निकालकर दूसरों को दुख देते हैं, उनके घर कभी भी माँ लक्ष्मी निवास नहीं करती।
शास्त्रों में चोरी को महापाप कहा गया है। चोरी से ना सिर्फ एक इंसान बल्कि पूरे परिवार की बद्दुआ लगती है। सामने वाले को दुख पहुंचाकर स्वयं सुख की अभिलाषा करना मूर्खता होती है। चोरी किया गया धन संचय कभी प्रगति नहीं करता, बल्कि वह काल रूपी स्थान को जन्म देता है। यानी चोरी से धनार्जन नहीं बल्कि कुल का नाश होता है। ऐसे में जिन घरों में चोरी का सामान होता है, उस परिवार में माँ लक्ष्मी कभी भी स्थान ग्रहण नहीं करती। जिन घरों में मेहमानों का स्वागत सही ढंग से नहीं होता, वहां से देवी लक्ष्मी चली जाती है। अतिथि देवो भव अर्थात मेहमान भगवान का रूप होता है। उनकी सेवा और सम्मान करना परिवार का फर्ज होता है। ऐसे में जिन घर परिवारों में मेहमानों का अनादर होता है, उन परिवारों में माँ लक्ष्मी कभी अपना स्थान ग्रहण नहीं करती। जो व्यक्ति भोजन का अपमान करता है और थाली में अन्न को छोड़कर उठ जाता है, ऐसा करने से माता लक्ष्मी का अनादर होता है। शास्त्रों में वर्णित है, भोजन का अनादर मतलब भगवान का अनादर करना, भोजन का तिरस्कार करना मतलब भगवान का तिरस्कार करना। जिन परिवारों में भोजन का अनादर और दुष्प्रयोग होता है, उन परिवार में माँ लक्ष्मी कभी भी अपना स्थान ग्रहण नहीं करती। जो व्यक्ति माता-पिता और अपने बड़ों का अनादर करता है, उससे माता लक्ष्मी हमेशा नाराज रहती है। शास्त्रों में कहा गया है, गुरु से पहले माता-पिता, यानी जिन परिवार में अपने बड़े बुजुर्ग और माता-पिता का सम्मान ना होकर अनादर होता है, ऐसे परिवार में माँ लक्ष्मी कभी अपना स्थान ग्रहण नहीं करती। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए है तो कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखे।